डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। यह मामला गैर इरादतन हत्या का है, न कि हत्या का। हमलावरों को लगी चोटों को मुकदमे में साबित नहीं किया जा सका। बचाव पक्ष के गवाह को पूरी तरह से बदनाम किया गया। एक घायल चश्मदीद गवाह के दो बयानों में विरोधाभास थे। ये विरोधाभास हालांकि इस गवाह को पूरी तरह से बदनाम करने के लिए पर्याप्त नहीं है। वह एक विश्वसनीय गवाह है। ऐसे छियासी में कुछ विसंगतियां हमेशा होती हैं। पैरा। उसके ग्रामीण पृष्ठभूमि को ध्यान में रखते हुए मामले उच्च न्यायालय द्वारा चश्मदीद गवाह के बयान पर अविश्वास करने के लिए दिए गए कारण सही नहीं थे। इस चश्मदीद गवाह के अलावा अन्य चश्मदीद गवाह भी थे। हथियारों और आरोपी के खून से सने कपड़े की बरामदगी। इन विरोधाभासों को देखते हुए आरोपी को दिए गए संदेह का लाभ। जहां तक पूर्व नियोजित हमले का संबंध है, हमला यूएस होगा। पैरा। अपवाद चार। हमला पूर्व नियोजित नहीं था बल्कि अचानक एक झगड़े पर जुनून की गर्मी में और अनुचित लाभ उठाए बिना या क्रूर या असामान्य तरीके से काम किए बिना था। इस प्रकार उच्च न्यायालय का दृष्टिकोण सही नहीं था। उच्च न्यायालय के आदेश को दरकिनार कर दिया गया और रद्द कर दिया गया। तीन सौ दो एस में परिवर्तित, तीन सौ चार भाग एक का तीन सौ सात से तीन सौ आठ और तदनुसार सजा सुनाई जाती है। अभियुक्त के खिलाफ मामला समाप्त हो जाता है जिसकी अवधि समाप्त हो गई है। पैरा।
दोनों बयानों में संकुचन एक गवाह को बदनाम करने के लिए पर्याप्त हो भी सकता है और नहीं भी। विराम अठारह सौ बहत्तर के अधिनियम की धाराओं को किसी दिए गए मामले में सावधानीपूर्वक लागू किया जाना चाहिए। विराम एक गवाह की प्रतिपरीक्षा का उद्देश्य गवाह के दो बयानों में विरोधाभास लाना है। विराम ग्रामीण परिवेश ऐसे गवाह की विश्वसनीयता का मूल्यांकन करते समय विधि की न्यायालय में ऐसे गवाह की अभिव्यक्ति की मात्रा प्रासंगिक विचार हैं। विराम गवाह की लंबी प्रतिपरीक्षा का परिणाम हमेशा विरोधाभास हो सकता है। विराम हालांकि ये विरोधाभास हमेशा एक गवाह को बदनाम करने के लिए पर्याप्त नहीं होते हैं। विराम उपरोक्त सभी नामित आरोपी जो हथियारबंद थे, शिकायतकर्ता बीरबलनाथ की चाची और चाचा पर हमला करने लगे, जिसमें दोनों गंभीर रूप से घायल हो गए। विराम जेठनाथ अपनी कुल्हाड़ी से चंद्रनाथ पर हमला करने वाले पहले व्यक्ति थे और बाकी हमले में शामिल हो गए। विराम इन हमलावरों ने रामी पर भी हमला किया। विराम इस घटना को प्रतापनाथ, रामूनाथ, उनकी साली रामप्यारी, चेनी देवी और रूपाराम ने भी देखा, क्योंकि वे कुछ ही मिनटों में मौके पर पहुंच गए थे, जिन्होंने मामले में हस्तक्षेप करने और अपने नवासी लोगों को बचाने की कोशिश की। विराम रिश्तेदार लेकिन व्यर्थ। विराम जोधपुर के अस्पताल ले जाते समय चंद्रनाथ की एम्बुलेंस में मौत हो गई। विराम इस बीच पुलिस ने अपनी जांच शुरू कर दी और मामले में देवनाथ को छोड़कर सभी अभियुक्तों के खिलाफ आरोप पत्र दायर किया। विराम बाद में मामला सत्र न्यायालय को सौंपा गया, जहां आरोप पत्र में नामित सभी छह अभियुक्तों के खिलाफ भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, तीन सौ दो, तीन सौ तेईस के अंतर्गत आरोप विरचित किए गए विराम। अभियोजन पक्ष द्वारा सभी चौबीस गवाहों से पूछताछ की गई विराम। स्टार चश्मदीद रामी है जो मृतक की पत्नी है और खुद इस घटना में गंभीर रूप से घायल हो गई थी विराम। उनके अलावा अन्य चश्मदीद गवाह भी थे जैसे कि पी डब्ल्यू तीन, पी डब्ल्यू छः और पी डब्ल्यू सात अर्थात रामप्यारी, मोहननाथ और बीरबल नाथ विराम। अभियुक्त द्वारा खुलासा किए जाने पर कपड़े और हथियार भी बरामद किए गए विराम। सीआरपीसी की धारा तीन सौ तेरह के अंतर्गत अपने बयान में सभी अभियुक्तों ने अपने खिलाफ आरोपों और सबूतों से इनकार किया और बीरमाराम, डॉक्टर देवकरण और हुकम राम के रूप में बचाव पक्ष के गवाहों को भी पेश किया विराम।